साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए यूपीएससी, MPPSC, एसएससी, यूपीएसआई, बैंक्स और अन्य सभी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री करंट अफेयर्स, यानी कि यहाँ पर आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे अगर उससे संबंधित कोई अन्य प्रश्न भी आपकी परीक्षा में देखने को मिलता है तो आप उसे भी बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, साथ ही साथ हम आपको बता दें कि हम टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब हर जगह उपलब्ध है। आपको बस किसी भी ऐप पर जाकर के सर्च करना है Success Junction, वहां पर आपको हमारा चैनल और लोगो देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ में इस वीडियो की पीडीएफ अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर आप हमारे चैनल को सर्च कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए हुए चलते हैं सीधे कल के रिवीजन की ओर। पहले ये देखते हैं आज हमारा सेशन कैसे रहने वाला है। देखिए सेशन की बात कर लेते हैं। तो टुडे सेशन की बात करें तो कल यस्टरडे का रिवीजन किया जाएगा, यानी कि रैंडमली आपसे तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो हमने कल आपको कराए थे, उनका जवाब आपको देना है। देखते हैं आपको याद भी है या नहीं है। उसके बाद today करंट अफेयर, आज की करंट अफेयर स्टार्ट हो जाएगी। दस क्वेश्चन आपको बाकायदा फोटो और एनिमेशन के साथ में दिखाए जाएंगे। उसके बाद static gk के तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि आपके एग्जाम में static gk भी आती है। उसके बाद बात करते हैं तो mp current affairs के तीन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको फोटो और एनिमेशन के साथ में देखने को मिलेंगे। उसके बाद होमवर्क का स्क्रीनशॉट, यानी कि कल हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था जिसका जवाब देने वाले सभी लोगों का आंसर विद स्क्रीनशॉट आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा। उसके बाद टुडे होमवर्क, यानी आज हम आपसे एक प्रश्न पूछेंगे जिसका जवाब आपको इस वीडियो के खत्म होने के बाद में कमेंट बॉक्स में देना होगा, जिससे कि कल की वीडियो में आपका नाम भी स्क्रीनशॉट के साथ में आ सके। ठीक है, तो चलिए बिना समय गवाए हुए चलते पहले रिवीजन की ओर। तो पहले रिवीजन वाला प्रश्न देखिए। तो पहला प्रश्न है, दुनिया का सबसे लंबा पैदल सस्पेंशन यात्री पुल कहां पर बनाया गया है? कल ये क्वेश्चन हमने आपको कराया था, क्या आपको याद है? ऑप्शन है पुर्तगाल, option B America, option C चीन, ऑप्शन नंबर डी ऑस्ट्रेलिया। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि पुर्तगाल में दुनिया का सबसे लंबा सस्पेंशन यात्री पुल जो है बनाया गया है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जुलाई 2021 तक अपने मासिक उत्पादन को कितने मिलियन खुराक तक बढ़ा लेगा? और ये एसआईआई के बारे में प्रश्न है तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ऑप्शन ए है पचास, ऑप्शन बी है सौ मिलियन, ऑप्शन सी है दो सौ मिलियन, ऑप्शन नंबर डी है दो सौ पचास मिलियन। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर बी, यानी कि सौ मिलियन तक अपनी खुराक बढ़ा लेगा। और इस प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी कल हम आपको दे चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, रिवीजन के अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। तो मैडम तुसाद म्यूजियम में अमेरिका के किस उपराष्ट्रपति की मूर्ति बनाई जा रही है? ऑप्शन ए है Bill Clinton, option B Hillary Clinton, option C Kamala Harris, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि कमला हैरिस की मूर्ति जो है मैडम तुसाद म्यूजियम में बनाई जा रही है। ठीक है, चलिए ये आपका समाप्त हुआ। अब सीधे चलते हैं अपने today करंट अफेयर की बात करते हैं। तीन मई यानी कि आज की सभी करंट अफेयर जो महत्वपूर्ण हैं आपकी परीक्षा की दृष्टि से विथ फुल इंफॉर्मेशन वीडियो और एनिमेशन के साथ में आपको दिखाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आज के करंट अफेयर का देखिए। अभी हाल ही में आईपीएल इतिहास में पचास अर्धशतक लगाने वाला खिलाड़ी कौन बन गया है? ऑप्शन है विराट कोहली, ऑप्शन बी है डेविड वार्नर, ऑप्शन सी है रोहित शर्मा, या फिर ऑप्शन नंबर डी है सचिन तेंदुलकर। तो आंसर तो आपको समझ में आ ही गया होगा फोटो देख करके। चलिए फिर भी आंसर देख लेते हैं। सही आंसर बी, यानी कि डेविड वार्नर ऐसे पहले खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने आईपीएल में अर्धशतकों का अर्धशतक लगाया, यानी कि पचास अर्धशतक कंप्लीट कर लिए हैं। चलिए इस प्रश्न के बारे में आपको डिटेल में जानकारी देते हैं कुछ, देखिए।
ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी डेविड वार्नर ने अभी हाल ही में चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ सत्तावन रन की पारी खेल करके एक नया रिकॉर्ड अपने नाम किया। क्या रिकॉर्ड है वो? तो डेविड वार्नर आईपीएल में 50 अर्धशतक लगाने वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं। साथ ही साथ में टी ट्वेंटी में दस हज़ार रन पूरा करने वाले दुनिया के चौथे बल्लेबाज भी बन गए। ठीक है, तो दोनों उपलब्धि उन्होंने अपने नाम की है। डेविड वार्नर अभी तक सनराइजर्स हैदराबाद के कप्तान थे, लेकिन अभी कुछ दिन पहले ही उनकी कप्तानी जो है छीन ली गई या फिर उनको कप्तानी से हटा दिया गया है। दूसरा जो है केन विलियमसन को यहाँ पर कप्तान बना दिया गया। तो आपसे पूछा जा सकता है डेविड वार्नर आईपीएल में किस टीम की ओर से खेलते हैं, तो याद रखिएगा आईपीएल में सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से डेविड वार्नर खेलते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अप्रैल 2021 में कनुप्रिया का निधन हो गया, वे किस क्षेत्र से संबंधित थी? ऑप्शन ए है अभिनय, ऑप्शन बी है राजनीति, ऑप्शन सी औषधि या फिर ऑप्शन नंबर डी है खेल। चलिए देखते हैं, आंसर देख लेते हैं। सही आंसर ए यानी कि अभिनय क्षेत्र से संबंध था कनुप्रिया का। आप ये जो फोटो देख रहे हैं इसको अभी आपने कभी ना कभी जो है दूरदर्शन पर जरूर देखा होगा। कौन से नाटकों में या कौन से धारावाहिक में, आइए आपको बताते हैं। देखिए तो भारत के राष्ट्रीय टेलीविजन नेटवर्क पर एक जाना माना चेहरा यानी दूरदर्शन का एक जाना माना चेहरा कनुप्रिया का 30 अप्रैल 2021 को कोविड 19 की जटिलताओं की वजह से निधन हो गया, यानी कि कोविड 19 की वजह से इनका निधन हुआ है। वे विभिन्न टीवी शो जैसे कि भंवर, अनारो, कहीं एक गांव, कर्तव्य मेरी कहानी, टेसू के फूल, तुम्हारा इंतजार है के साथ साथ टेलीफिल्म्स में भी दिखाई गई थी। तो इन सारे धारावाहिक में इन्होंने काम किया था। वे दूरदर्शन का एक प्रसिद्ध चेहरा थी। तो याद रखिएगा कनुप्रिया का संबंध किससे है, तो टेलीविजन जगत से इनका संबंध है या फिर अभिनय जगत से इनका संबंध है। प्रश्न आपकी परीक्षाओं में बन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए किस राज्य में कोविड 19 से मरने वाले पत्रकारों के परिजनों के लिए 15 लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की गई है? ऑप्शन ए है झारखंड, ऑप्शन बी है Andhra Pradesh, option C Orissa, option number D है उत्तराखंड। तो चलिए देखते हैं कि किस राज्य ने यहाँ पर पत्रकारों के परिजनों के लिए ये सुविधा उपलब्ध कराई है। आइए देखते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि उड़ीसा राज्य सरकार ने यहाँ पर अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। जो भी पत्रकार यहाँ पर ग्राउंड लेवल पर काम कर रहे हैं और अगर कोविड नाइन्टीन की वजह से उनकी मृत्यु हो जाती है तो पंद्रह लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा उड़ीसा राज्य सरकार ने की है। देखिए ठीक है, उड़ीसा सरकार ने राज्य के कामकाजी पेशेवर पत्रकारों को फ्रंट लाइन कोविड नाइन्टीन योद्धा घोषित किया है। पहली बात, इन्हें कोविड नाइन्टीन योद्धा घोषित कर दिया गया है, किसको? पत्रकारों को। ठीक है, इससे पहले उत्तराखंड में पत्रकार और मीडिया संगठनों के प्रतिनिधित्व को फ्रंट लाइन कार्यकर्ता घोषित किया था। तो इससे पहले किसने किया था? उत्तराखंड ने, ये भी आप याद रखिए। सबसे पहले उत्तराखंड ने, उसके बाद उड़ीसा ने। उड़ीसा सरकार ने कोविड नाइन्टीन से मरने वाले पत्रकारों के परिजनों के लिए पंद्रह लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की भी घोषणा की है। ठीक है, चलिए उड़ीसा की बात कर लेते हैं। तो सीएम कौन है? नवीन पटनायक जो है उड़ीसा के सीएम है, और राज्यपाल कौन है? तो गणेशी लाल जो है वो उड़ीसा के राज्यपाल हैं, याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। सारे प्रश्न को आपको याद रखना क्योंकि कल वाली जो वीडियो आएगी उसमें भी शुरू में हम आपसे तीन क्वेश्चन पूछेंगे जो इन्हीं क्वेश्चन में से होंगे और आपको जज करना है अपने आप को कि आपको ये क्वेश्चन याद है कि या फिर नहीं है। ठीक है, चलिए विश्व हास्य दिवस मई महीने के पहले रविवार को मनाया जाता है। यह पहली बार कब मनाया गया था? ऑप्शन है उन्नीस सौ चौरानवे, ऑप्शन बी है दो हज़ार, ऑप्शन सी है दो हज़ार दो या फिर ऑप्शन नंबर डी है उन्नीस सौ अंठानवे। तो चलिए आंसर देखते हैं, वर्ल्ड लाफर डे कब मनाया जाता है? सही आंसर है डी, यानी कि उन्नीस सौ अंठानवे में पहली बार ये मनाया गया था। चलिए पूरी जानकारी देखते हैं।
तो विश्व हास्य दिवस मई महीने के पहले रविवार को मनाया जाता है, यानी कि इस हिसाब से वर्ष 2021 के लिए 2 मई को यह मनाया गया था। 2 मई को वर्ष 2021 में विश्व हास्य दिवस वर्ल्ड लाफर डे मनाया गया, याद रखिएगा। यहाँ से और इस मतलब इससे क्या फ़ायदा है, इससे कई उपचार लाभों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए एक वार्षिक कार्यक्रम, यानी कि हास्य की वजह से, हंसने की वजह से कौन कौन से रोग दूर हो जाते हैं, कौन कौन से रोगों का उपचार हो जाता है, इनके बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए ये जो है दिवस मनाया जाता है। यह पहली बार 10 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे को मुंबई में मनाया गया था। तो सबसे पहले कब मनाया गया था? तो भारत में और मुंबई में 10 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे को मनाया गया था। उसके बाद मतलब कि हर रविवार को मनाया जाता है, जो भी रविवार यहाँ पर होता है मई, मई का, उस रविवार को तब से मनाया जाने लगा। ठीक है, 2 मई को इस बार मनाया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अभी हाल ही में महिंद्रा समूह के अध्यक्ष आनंद महिंद्रा ने महाराष्ट्र में कौन सी परियोजना चालू की है? ऑप्शन ए है Mahindra Covid nineteen finance, option B है Mahindra COVID nineteen care, option C oxygen on wheels, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर सी यानी ऑक्सीजन ऑन व्हील्स जो है ये परियोजना अभी हाल ही में महिंद्रा समूह के अध्यक्ष आनंद महिंद्रा ने चलाई है महाराष्ट्र में। चलिए कुछ जानकारी देखते हैं इस प्रश्न से संबंधित। देखिए, महिंद्रा समूह के अध्यक्ष आनंद महिंद्रा ने महाराष्ट्र में ऑक्सीजन ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की है। इस परियोजना के माध्यम से संयंत्रों का अस्पतालों और घरों तक आसानी से परिवहन किया जा सकेगा। यह अस्पतालों और घरों के साथ साथ ऑक्सीजन उत्पादकों को जोड़ने के लिए स्थानीय शटल मार्गों में ट्रकों का उपयोग करेगा। यानी कि महिंद्रा जो ग्रुप है वो ट्रकों के माध्यम से ऑक्सीजन और अन्य जो सामान है उनको हॉस्पिटल से सीधे घर तक सप्लाई करेगा। देखिए अब क्या है, हॉस्पिटल में भी अब जगह नहीं बची है, आपको हम बात बताएं रियल, ठीक है। तो लोगों को घर पर ही आइसोलेट किया जा रहा है, तो सारा सामान जो है जैसे ऑक्सीजन सिलेंडर वगैरह हो गए वो उनके घरों पर पहुँचाने के लिए ऑक्सीजन ऑन व्हील्स महिंद्रा समूह के द्वारा महाराष्ट्र में चालू की गई है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, एस्सार समूह ने कोविड नाइन्टीन देखभाल केंद्र किस राज्य में स्थापित किया है? ऑप्शन ए है गुजरात, ऑप्शन बी है महाराष्ट्र, ऑप्शन सी है केरल, या फिर ऑप्शन नंबर डी है आंध्र प्रदेश। तो चलिए आंसर देख लेते हैं इसका। सही आंसर यानी कि गुजरात में एस्सार समूह ने कोविड नाइन्टीन देखभाल समूह स्थापित किया है। चलिए देखते हैं। देखिए एस्सार ग्रुप ने गुजरात की देवभूमि द्वारका जिले में ऑक्सीजन सपोर्ट से सुसज्जित एक विशेष 100 बेड वाला कोविड नाइन्टीन केंद्र स्थापित किया है। तो 100 बेड होंगे जिसमें ऑक्सीजन पूरा, उसमें हर जगह ऑक्सीजन वगैरह लगी हुई होगी, सारी सुविधाएं उपलब्ध होंगी। एस्सार समूह ने गुजरात के देवभूमि में ये, ये मतलब कि हॉस्पिटल को बनाया है। आगे बढ़ते हैं। इस सुविधा का संचालन खंभालिया सिविल अस्पताल द्वारा किया जाएगा, यानी कि खंभालिया नामक सिविल अस्पताल में ये सुविधा उपलब्ध कराई गई है। लोगों की चिकित्सा जरूरतों को पूरा करने के लिए केंद्र में डबल क्वारंटाइन सेंटर के साथ चालीस कमरे और एकल क्वारंटाइन सेंटर के साथ बीस कमरे उपलब्ध हैं। ठीक है, तो चालीस बीस बीस यानी कुल मिलाकर के साठ कमरे और सौ बेड वाला ये हॉस्पिटल जो है बनाया गया है एस्सार ग्रुप के द्वारा गुजरात के द्वारका में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ से आपका करंट अफेयर का समाप्त हुआ। इसके बाद तीन मई today MP current affair की बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश करंट अफेयर की बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। साथ ही साथ में एक मतलब एक तरह से ये कह सकते हैं कि एक पॉजिटिव न्यूज़ भी आई है आपके एग्जाम को लेकर के, वो भी आपको बता देते हैं। देखिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के शहरी पथ व्यवसायियों के बैंक में कितने रुपए की अनुदान राशि वितरित की करने की यहाँ पर घोषणा की है? ऑप्शन है इकसठ करोड़, ऑप्शन बी है छप्पन करोड़, ऑप्शन सी है साठ करोड़, ऑप्शन नंबर डी है तीस करोड़। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है यानी कि इकसठ करोड़ रुपए जो है पथ व्यवसायियों को यहाँ पर सीधे डायरेक्ट खाते में इनके ट्रांसफर करने की बात की गई है। कैसे, आइए देखते हैं। तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दस हज़ार शहरी पथ व्यवसायियों के बैंक खाते में रुपए एक एक हज़ार अनुदान राशि अंतरित की है। यानी कि एक एक हज़ार रुपये जो है हर एक जो पथ व्यवसायी होते हैं, स्ट्रीट वेंडर होते हैं, उनके खातों में पहुंचा दी गई है। जिस प्र, मतलब कि इस प्रकार के लगभग इकसठ करोड़ रुपए डीबीटी के माध्यम से पथ व्यवसायियों के खाते में पहुंचा दिए, यानी एक एक हज़ार रुपये दस हज़ार लोगों के खाते में पहुंचाए गए हैं। यानी इस प्रकार से कुल मिलाकर इकसठ करोड़ रुपए डीबीटी यानी कि डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर की मदद से सीधे उनके अकाउंट में पहुंचा दिए गए हैं। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा मुख्यमंत्री ग्रामीण स्ट्रीट वेंडर ऋण योजना की शुरुआत 8 जुलाई 2020 को की गई थी। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, आपसे पूछा जा सकता है कि जो स्ट्रीट वेंडर ऋण योजना है ये कब शुरू की गई थी, तो याद रखिएगा 8 जुलाई 2020 को ये परियोजना शुरू की गई थी। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस योजना के माध्यम से राज्य में ग्रामीण क्षेत्रों के प्रवासी मजदूर, रेहड़ी फेरी वाले, रिक्शा चालक आदि लोगों के लिए लोन उपलब्ध कराया जाएगा उनकी जो सुविधाओं को देखते हुए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कुल मिलाकर इकसठ करोड़ रुपए यहाँ पर अंतरित किए गए हैं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा। देखिए अगला प्रश्न, कोरोना वायरस संक्रमण के मामले में तेजी से रिकवर करते हुए मध्य प्रदेश अब देश में सातवें स्थान से कौन से स्थान पर आ गया? यानी पहले सातवें स्थान पर था, इतनी ज़्यादा यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के केस आ रहे थे, अब जो है रिकवरी बहुत अच्छी हुई है, तो कौन से नंबर पर आ गया? ऑप्शन ए है चौदह, ऑप्शन बी है पंद्रह, ऑप्शन सी है सोलह या फिर ऑप्शन नंबर डी है सत्रह। तो कौन से स्थान पर आ गया, आइए देखते हैं। सही आंसर है यानी कि चौदहवें नंबर पर आ गया है, सातवें नंबर से गिर करके, यानी कि अब जो केस है वो बहुत कम आ रहे हैं और जो रिकवरी रेट है वो भी अच्छी है, तो अब चौदहवें नंबर पर आ गया है देश में, पहले सातवें नंबर पर था। ठीक है, सबसे ज़्यादा केस के मामले में। कोरोना वायरस के मामले में तेजी से रिकवर करते हुए मध्य प्रदेश देश में सातवें स्थान से चौदहवें स्थान पर पहुंच गया है। विगत तीन दिनों में इकतालीस हज़ार से अधिक मरीज ठीक हुए हैं, तो पॉजिटिव रेट भी घट करके बीस दशमलव तीस परसेंट हो गई, यानी कि अब पॉजिटिव मरीज जो हैं वो भी बहुत कम निकल रहे हैं। प्रदेश की रिकवरी दर भी बढ़ करके तिरासी दशमलव तिरसठ परसेंट हो गई, यानी कि तिरासी प्रतिशत जो लोग हैं वो सही भी हो गए हैं। ठीक है, प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पहले कोरोना वायरस सर्वाइवर है। हमने आपको बताया था सर्वाइवर कौन होता है और वॉरियर्स कौन होते हैं। तो फ्रंट वॉरियर्स कौन होते हैं, तो अपने तीन, यानी कि जो आपके पुलिस वाले होते हैं, जो आपके डॉक्टर होते हैं, सफाईकर्मी, ये वॉरियर्स होते हैं। सर्वाइवर कौन होते हैं, तो जो लोग अपना प्लाज्मा या फिर ब्लड डोनेट करते हैं कोरोना वायरस के रोगी को बचाने के लिए, उन्हें सर्वाइवर कहते हैं। और पहले मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के शिवराज सिंह चौहान है जिन्होंने अपना प्लाज्मा दान किया था कोरोना से ठीक होने के बाद में, तो ये कोरोना सर्वाइवर कहलाए। ठीक है, अब देखिए रिकवरी अच्छी हो रही है, सारी चीज़ें पॉजिटिव हो रही हैं, मतलब कि प्रदेश में सब कुछ अच्छा हो रहा है, तो आपके एग्जाम के चांसेस भी बढ़ रहा, बढ़ जा रहे हैं, क्योंकि जैसे ही सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, हमने आपसे कहा भी है मई मई में सारी चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी, जून में आपका एग्जाम हो जाएगा MPPSC का। बीस जून को एग्जाम आप मान करके चलिए, तैयारियां उसी हिसाब से कीजिए। ठीक है, और साथ ही साथ आपको बता दें हम कि MPPSC वालों के लिए साढ़े बारह बजे हम रोज़ एक प्रैक्टिस सेट लेकर के आते हैं, उस प्रैक्टिस सेट को जरूर ज्वाइन किया कीजिएगा। हर एक यूनिट का प्रैक्टिस सेट आपको वहाँ पर लेकर के आते हैं डिटेल में जानकारी के साथ में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए मध्य प्रदेश के किस पूर्व न्यायाधीश का अभी हाल ही में निधन हो गया है? ऑप्शन ए Sanjay Kumar Seth, option B है हेमंत कुमार, ऑप्शन सी है मोहम्मद रफीक, ऑप्शन डी है संजय यादव। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर ए यानी कि संजय कुमार सेठ, एस के सेठ का भी हाल ही में निधन हो गया। चलिए कुछ जानकारी देते हैं आपको। देखिए, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश एस के सेठ का अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन की वजह से निधन हो गया। तो ये प्रश्न बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, MPPSC की दृष्टि से आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। वे 14 नवंबर 2018 से 9 जून 2019 तक मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रहे थे, ये भी आपको याद रखना है। रिटायर होने के बाद पूर्व न्यायाधीश अपने गृह निवास इंदौर में रह रहे थे, जहां कोविड नाइन्टीन की वजह से उनका निधन हो गया। तो इंदौर में ये अभी हाल ही में निवास कर रहे थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, तो ये आपके तीन क्वेश्चन आगे आने वाले हैं। ये आपके static gk के प्रश्न होंगे, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण static gk, क्योंकि आपकी परीक्षा में static gk के प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं static gk का। देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन बी है ए ओ ह्यूम, ऑप्शन सी है Mahatma Gandhi, option number D है मोतीलाल नेहरू। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि ए ओ ह्यूम के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी। कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम के द्वारा 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को मुंबई के गोकुलदास तेजपाल महाविद्यालय में की गई थी। तो याद रखना है कहाँ पर की गई थी, मुंबई के गोकुलदास तेजपाल महाविद्यालय में। कब? अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पिचासी को इसकी स्थापना की गई थी ए ओ ह्यूम के द्वारा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, 1916 के कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? यह अधिवेशन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। ऑप्शन है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है सुभाष चंद्र बोस, ऑप्शन सी है Jawaharlal Nehru, option number D Ambika Charan Majumdar. तो महात्मा गांधी बेलगांव अधिवेशन तो नहीं होगा भाई, सुभाष चंद्र बोस त्रिपुरी अधिवेशन तो ये भी नहीं होगा, जवाहरलाल नेहरू लाहौर अधिवेशन तो ये भी नहीं होगा, यानी कि आपका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अंबिका चरण मजूमदार। ठीक है, देखिए कुछ जानकारी आपको दे देते हैं। 1916 के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार के द्वारा की गई थी। इसमें नरम और गरम दल पुनः एक हो गए, जो 1960 नहीं, यहाँ पर 1907 कर लीजिए, जो 1907 के सूरत अधिवेशन में अलग हो गए थे, यानी कि सूरत अधिवेशन में इनके मध्य ब्रेकअप हो गया था और इनका पैचअप कब आकर के हुआ तो 1916 में जो है लगभग 9 साल के बाद में इनका आकर के पैचअप हो गया था। ठीक है, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो अंबिका चरण मजूमदार ने जो है लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक बजट जो है वो किसके द्वारा पेश किया गया? ऑप्शन है मोरारजी देसाई, ऑप्शन बी है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी है प्रणब मुखर्जी, ऑप्शन नंबर डी है शनमुगम सेट्टी। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि मोरारजी देसाई के द्वारा सबसे ज्यादा बजट प्रस्तुत किया गया है। देखिए, भारत का सर्वाधिक बजट मोरारजी देसाई के द्वारा प्रस्तुत किया गया। भारत का पहला बजट एन शनमुगम सेट्टी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। अनुच्छेद 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में बजट का वर्णन किया गया है। आपके संविधान में कहीं भी बजट शब्द का कोई वर्णन नहीं है, सिर्फ बजट को क्या कहा गया है तो वार्षिक वित्तीय विवरण बजट का नाम दिया गया है और अनुच्छेद 112 में इसका पूर्णतः विवरण किया गया है। याद रखिएगा, बजट शब्द का वर्णन कहीं पर भी आपके संविधान में नहीं किया गया है। ठीक है, तो देखिए ये महत्वपूर्ण प्रश्न थे आपके लिए। ये सारे प्रश्न बार बार रिवाइज कीजिए क्योंकि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, चाहे कोई भी आपका एग्जाम हो, ठीक है। चलिए कल के प्रश्न की बात कर लेते हैं। तो कल के प्रश्न का उत्तर सही है बिल्कुल वीरभूमि, यानी राजीव गांधी की समाधि स्थल का क्या नाम है, वीरभूमि है। आइए देखते हैं किस किस ने आंसर दिया है। सीमा माकड़े ने बहुत अच्छी जानकारी यहाँ पर डिटेल में दी है। उसके बाद शैलेंद्र चौधरी ने बहुत सही जानकारी दी है। उसके बाद संध्या स्वामी ने बताया, साथ में पीएम थे, ये पूरी जानकारी उन्होंने बहुत अच्छी दी है। उसके बाद में है साक्षी द्विवेदी ने वीरभूमि बताया है, देव शर्मा ने वीरभूमि बताया है, मनोज आंजलेकर ने पूरी बहुत अच्छी जानकारी दी है, सचिन पारासर ने बहुत अच्छी जानकारी दी है। उसके बाद है प्रकाश साहू ने काफ़ी जानकारी दी है। उसके बाद है प्रिंसी बंसीवाल ने बहुत अच्छी जानकारी दी है, Veerbhumi is the right answer. बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कमेंट करने के लिए। कमेंट करते रहेंगे तो क्या होगा, चीज़ें आपको हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाएंगी, ठीक है। चलिए आज के करंट आज की बात कर लेते हैं कि आज आपसे क्या प्रश्न पूछा जा रहा है। तो आज का प्रश्न है शहीद आजम के नाम से किसे जाना जाता है। प्रश्न एक बार फिर से देखिए, शहीद ए आजम के नाम से किसे जाना जाता है। इनके बारे में जो भी जानकारी आपको एक्स्ट्रा मिलती है वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, चाहे आप गूगल से ही सर्च करके कमेंट कीजिए, ठीक है। और वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि हम डेली आपके लिए ऐसी ही अच्छी वीडियो, पूरी जानकारी वाली वीडियो आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। साथ ही साथ में जो हम MPPSC वालों के लिए प्रैक्टिस सेट साढ़े बारह बजे लेकर के आते हैं उसको देखना मत भूलिएगा। कल हम यूनिट टेन का वीडियो लेकर के आए थे, उसको भी जाकर के देख लीजिए, ठीक है। तो जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। कोरोना से खुद को बचाइए, अपना और अपनों का सबका ख्याल रखिए। धन्यवाद।